नमस्कार, जोहार, मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे हैं the fourth pillar dot news. अठारहवीं लोकसभा के सदस्यों का चुनाव करने के लिए भारत में अगला भारतीय आम चुनाव अप्रैल और मई 2024 के बीच होने की उम्मीद है। वहीं झारखंड के सभी इक्यासी विधानसभा सदस्यों का चुनाव करने के लिए अगला झारखंड विधानसभा चुनाव नवंबर दिसंबर 2024 में होने वाला है, यानी आने वाला साल 2024 चुनाव का साल होगा। इन चुनावों की तैयारियों में लगभग सभी पार्टियां जुट गई है। राजनीतिक पार्टियों के साथ साथ चुनाव आयोग ने भी इन चुनावों के लिए अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। इन्हीं चुनावों के मद्देनजर भारत चुनाव आयोग की छह सदस्यीय टीम कल यानी 17 अगस्त को झारखंड की राजधानी रांची पहुंचेगी। रिपोर्ट्स के अनुसार चुनाव आयोग राज्य में चल रहे मतदाता पुनरीक्षण कार्यक्रम 2024 और लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर झारखंड आ रही है। बता दें, झारखंड में आगामी चुनावों को देखते हुए भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर मतदाता पुनरीक्षण कार्यक्रम 2024 चलाया जा रहा है। इस कार्यक्रम की शुरुआत 21 जुलाई को हुई है और यह आगामी 21 अगस्त तक चलेगी। एक महीने तक चलने वाले इस पुनरीक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत बीएलओ यानी बूथ लेवल ऑफिसर द्वारा घर-घर मतदाता सूची का सत्यापन और मतदाता सूची को अपडेट करने का कार्य किया जा रहा है। झारखंड आ रही भारत निर्वाचन आयोग की टीम में senior deputy commissioner doctor Dharmendra Sharma के नेतृत्व में senior deputy commissioner Nitesh Vyas, Manoj Kumar Sahu, principal secretary Arvind Anand, under secretary Tanuj Kumari और सेक्शन ऑफिसर देवेश कुमार शामिल रहेंगे। चुनाव आयोग की टीम 17 अगस्त को राज्य के पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक करेगी। यह बैठक 17 अगस्त को सुबह साढ़े दस बजे से रांची के होटल BNR में होगी। इस बैठक में जिलों के उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी के द्वारा अपने अपने जिले से संबंधित रिपोर्ट प्रस्तुत किए जाएंगे। आइए जानते हैं क्या है भारत निर्वाचन आयोग। भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को संविधान के अनुसार की गई थी। भारत निर्वाचन आयोग को चुनाव आयोग के नाम से भी जाना जाता है। यह एक स्वायत्त संवैधानिक निकाय है जो भारत में संघ और राज्य चुनाव प्रक्रियाओं का संचालन करता है। चुनाव आयोग देश में लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव का संचालन करता है। संविधान के अनुच्छेद 324 से 329 तक चुनाव आयोग और सदस्यों की शक्तियों, कार्य, कार्यकाल, पात्रता आदि से संबंधित है। रिपोर्ट्स के अनुसार चुनाव आयोग रांची में बैठक करने के बाद पश्चिम बंगाल के दौरे पर जाएगी। पश्चिम बंगाल में भी चुनाव आयोग लोकसभा चुनाव की तैयारियों का जायजा लेगी। आगामी चुनाव के लिए चुनाव आयोग की यह समीक्षा बैठक बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इस बैठक में शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव संपन्न कराने पर भी जोर दिया जा सकता है। अब कल बैठक के बाद ही पता चल पाएगा कि चुनाव आयोग ने किन महत्वपूर्ण पहलुओं पर अपने विचार प्रकट किए हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहे the fourth pillar dot news.
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, Instagram, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।